महिला सशक्तिकरण व गांव कस्बे की बच्चियों को प्रेरित करने के उद्देश्य से उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा एक महत्वपूर्ण व सराहनीय कदम उठाया गया है। वह यह है कि स्कूलों की एक दीवार महिलाओं के नाम होगी। आइए इस विषय को अच्छे से समझा जाए। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा एक आदेश जारी हुआ है। इस आदेश के अनुसार लिखा गया है कि स्कूलों की एक दीवार महिलाओं के नाम होगी। इस आदेश में आगे लिखा गया है कि सरकारी स्कूलों की एक दीवार महिलाओं को समर्पित की जाएगी। इस दीवार पर रानी लक्ष्मीबाई से लेकर सावित्रीबाई फूले, कल्पना चावला, पीटी उषा सरीखी महिलाओं के संघर्ष की गाथा उकेरी जाएगी। इससे गांव व कस्बे की छोटी लड़कियों की आंखों में भी सपने पलेंगे। मिशन शक्ति के तहत होने वाले कार्यक्रमों में संशोधन करते हुए राज्य परियोजना निदेशक अनामिका सिंह जी ने आदेश जारी कर दिया है। 16 से 30 जून तक इसका आयोजन किया जाएगा। इसमें स्कूल की एक दीवार पर महिलाओं के संघर्ष की कहानियों को पेंट किया जाएगा। महिला सशक्तिकरण की प्रदर्शनी भी लगाई जाएगी। इसमें अभिभावकों को भी बुलाकर लिंग भेद के बारे में सचेत किया जाएगा। 15 जून तक सेल्फ डिफेंस का प्रशिक्षण ऑनलाइन दिया जाएगा। 1 से 31 जुलाई तक स्थानीय महिलाओं को आमंत्रित कर 6 से 30 जुलाई तक ब्लॉक स्तर पर खेलकूद प्रतियोगिता होगी। हम आशा करते हैं कि इस वीडियो के माध्यम से जो जानकारी आप तक साझा की गई यह आपके लिए उपयोगी होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आपसे निवेदन है कि वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि विभाग से संबंधित जो और भी महत्वपूर्ण सूचनाएं हैं उनकी नोटिफिकेशन आपको प्रॉपरली मिलती रहे। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।